तो कैसे हैं आप सब, वेलकम बाक टू माई चानल, अगर आप भी सिरफ एक महीने में अपना 5 किलो वजन घटाना चाहते हैं, तो बहुत आसानी से घटा सकते हैं, कैसे, बस आपको अपनी डाइट में एक चीज़ को शामिल करना होगा, अगर आप इस चीज़ को शामिल कर ले तो ना सिरब आपका वजन घटेगा, बलखी आपको बहुत सारे फायदे मिलने वाले हैं, क्या फायदे हैं, तो चलिए, बढ़ते हैं वीडियो की तरफ, लेकिन उससे पहले, अगर आप मेरे चानल पर नहीं हैं, तो चानल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा, और ऐसे ही कमेंट में अपना खुब सारा प्यार देते रहिएगा, तो चलिए, जानते हैं वो क्या है चीज जिसको हमें अपनी डाइट में शामिल करना है, दोस्तों, मैं बात कर रही हूँ हैं, ये सूपर फूड है दलिया, जी हां दलिये में प्रोटीन, फाइबर और वाइटमिन भी भरपूर मात्रा में होता है, आपको पता है, जो पहले के जमाने के लोग थे, वो रोटी और चावल की जगा दलिये का जादा सेवन करते थे, और उनका हास्मा भी बहुत दुरुस होता था, जिससे दलिया क्या होता है, जल्दी पच भी जाता है, और आपको लंबे समय तक भूग भी नहीं लगती, जिसकी वज़ा से आप एक्स्ट्रा क्राविंग से बच पाते हैं, अगर आप एकटोरी दलिया खा लेते हैं, तो आप खुद नोटिस करेंगे कि आपको कम से कम दुपैर तक की भूग अपने हो जाएगी, और दलिये से मिलने वाले बेनेफिट भी पूरे बॉड़ी को फायदा पहुचाएंगे, वजन घटाने के लिए जतना जरूरी है, हम लोगों का एक्सराइज करना, उतना ही जरूरी है हमारा खान पान, ब्रेकफास से लेकर डिनर तक आप जो भी खाते हैं, व इगना, मतलब तेजी से, तीन गुना जादा तेजी से बढ़ने लगता है, और आपके शरीर में एकदम से खाने पर, लोट डालने पर, गुलुकोस की मातरा बढ़ने लगती है, जिससे आपको डाइबिटीज, PCOD, थायरोट, ये सारी प्रॉब्लम आपको फ्यूचर में फ प्रोटीन और फाइबर से भड़पूर होता है, या फिर आप इसको नाश्ते में और लंच ये डिनर में भी अराम से खा सकते हैं, इसमें आप धेर सारी सबजियों का इस्तमाल कर सकते हैं, ये ग्यहों को दरदरा पीस कर बनाया जाता है, जैसे खाने से शरीर हमारा फिट और फैट भी नहीं बढ़ता, दलिया एक लो क्यालोरी सूपर फूड है, इसमें दूसरे नाश्ते के तुलना में बहुत कम क्यालोरी पाई जाती है, अगर आप 100 ग्राम दलिया खाते हैं, तो उसमें आपको सिरफ और सिरफ 18 ग्राम फाइबर मिलेगा, जो आपको बहुत अ इंडेक्स पाया जाता है, जो आपकी डाइबेटीस के लिए बहुत अच्छा है, तो डाइबेटीस पेशन को जरूर अपनी डाइट में दलिया को शामिल करना चाहिए, इसे खाने से आपका शुगर लेबल कंट्रोल रहता है, और आपका बढ़ा हुआ वजन धीरे धीरे गिरने लगता है, वजन कम करने के लिए हमारी मास पेशियों को प्रोटीन की बहुत जादा रिक्वाइमेंट होती है, तो बहुत सारे लोग प्रोटीन के लिए क्या करते हैं, बहुत तरह की सप्लीमेंट्स लेते हैं, तो सप्लीमेंट्स से जादा अच्छा है कि आप जो raw foods है, घर पे मारे जो foods हैं, उनको intake करें, उससे आपको बहुत अच्छी मातरा में protein मिलेगा और वो pure भी होगा, दली में न सिरफ fiber होता है, बलकि protein भी बहुत जादा पाया जाता है, तो यह आपके metabolism को boost करता है, और आपके हार्मोन को balance करता है, जिससे कि आपको कभी भी जैसे PC SOS, thyroid, ये सारी problem, in fact digestion से लिडिट कोई भी समस्याई जो होगी, वो बिलकुल जड़ से खतम हो जाएंगी, दली में anti-inflammatory गुन पाया जाता है, जो हमारी skin को भी बहुत healthy रगता है, अगर आप रोज दूद और दली का सेवन करते हैं, तो आप notice करेंगे, आपकी skin पे एक अलग कायत नहीं होगी, और अगर कब्स नहीं होगी, तो आपका मोटापा नहीं बढ़ेगा, और मोटापा नहीं बढ़ेगा, तो आपको कोई भी बिमारियां जल्दी से जल्दी घेरेंगी नहीं, क्योंकि क्या होता है, जब हमें कब्स होने लगती है, तो हमारे शरीर में हमारा खाना संडने लगता है, वो बाहर नहीं निकल पाता, जिससे के मारा मोटापा बढ़ने लगता है, तो ये आपके डाइजेशन को भी बहुत बढ़िया रखता है, आपके पेट मेगर कब्स, एसिट टी, गैस की समस्या है, तो उसको भी दूर करता है, तो आज से दल्ये को अपने डाइट में जरूर शामिल करें, लेकिन हाँ, मीठे दल्ये को नहीं, बलकि नमकीन दल्ये को, अगर आप चाह झाल